हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आर के महतो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके favourite channel banking by Rojgar with Ankit. तो चलिए मेरे प्यारे बच्चे शुरू करते हैं आज के इस बहुत ही प्यारे और शानदार सेशन को। जैसा कि आप लोगों को पता है कि अभी तक हमारी डीवीडी यानी कि Daily Vocab Dose की क्लासेस चल रही थी मीम्स और ट्रिक्स के साथ। अब हमने इसको थोड़ा सा और ज्यादा अपडेट कर दिया है, कुछ अपग्रेडेड वर्जन के साथ मैं आपके सामने इसको लेकर के आया हूं कि डीवीडी की क्लास चलेगी ए टू जेड वोकैब की सीरीज में। अब ये ए टू जेड वोकैब क्या है? तो ए टू जेड वोकैब का मतलब है कि हम जो है इसको अब डिक्शनरी के फॉर्मेट में हम इसको पढ़ना शुरू करेंगे। यानी कि पहले हम ए वर्ड्स वाले को पढ़ेंगे, फिर बी वाले को, फिर सी वाले को, इस तरीके से हर लेटर्स के ऊपर बेटा मैं जो है आप लोगों के लिए बहुत सारे नियर बाई हंड्रेड वर्ड्स हम यहाँ पे पढ़ेंगे सभी लेटर्स के ऊपर। यानी कि आपके सामने आप समझ लीजिए कि ज्ञान का पिटारा खुल गया है, आपके वोकैबुलरी में, आपकी डिक्शनरी के अंदर बहुत सारे नए वोकैब जुड़ने वाले हैं बिल्कुल सीक्वेंस के अंदर। ठीक है, तो चलिए मेरे प्यारे बच्चे शुरू करते हैं क्लास को यहां से। ये आप लोगों की बेटा A to Z vocab series की आज पहली क्लास है, तो एपिसोड वन हमने इसको नाम दिया है। तो चलिए बच्चे शुरू करते हैं सेशन को। तो ए टू जेड वोकैबुलरी, तो पहला वर्ड आपके सामने, अभी हम क्योंकि ए टू जेड पढ़ रहे हैं तो पहले हम स्टार्ट करेंगे ए नाम वाले सारे शब्दों से। तो पहले हम ए नाम वाले जितने भी हमारे वर्ड्स होते हैं इंग्लिश के अंदर, उसमें से हम मैक्सिमम वर्ड को कवर करने की कोशिश करेंगे। दुनिया के सारे वर्ड कवर कर लें ये तो पॉसिबल नहीं है, बट हमारा फोकस होगा कि जो बैंकिंग के एग्जामिनेशन में जो वर्ड्स पूछे जाते हैं उन वर्ड्स को हमको ज्यादा फोकस में रखना होगा। राइट एवरीबॉडी, तो चलिए शुरू करें फिर। यहां पे पहला वर्ड आपके सामने आता है, ये आपके सामने आया बेटा एब्जेक्ट। सभी बच्चे बेटा इसको नोट करते रहिएगा साथ में। पहला वर्ड आपके सामने आता है A B J E C T, abject. ये क्या होता है और इसकी मीनिंग क्या होती है बेटा? इसकी मीनिंग साथ में मैंने एंटोनिम और सिनोनिम दोनों आपके सामने प्रोवाइड किए हैं। बच्चों का काफी कंसर्न होता है कि सर प्लीज वर्ड्स के साथ एंटोनिम और सिनोनिम भी दिया कीजिए, तो मैंने आप लोगों की सुनी और बेटा अब जो है इस टाइप से ही चीजें चलेंगी। ठीक है, ध्यान से देखिएगा बेटा। तो एब्जेक्ट जो वर्ड होता है इसका मतलब होता है कि बहुत बुरी हालत में आ जाना, दयनीय स्थिति में आ जाना। To emphasize that a situation और क्वालिटी is extremely bad, यानी कि कोई सिचुएशन या फिर कोई क्वालिटी जो है किसी चीज की वो बहुत ज्यादा क्या हो चुकी है, वर्स हो चुकी है। आपने सुना होगा वर्सन सिचुएशन, बिल्कुल दयनीय स्थिति हो जाना। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हो कि कितनी दयनीय स्थिति है, तो वही वाली बात यहां पे है कि बहुत ज्यादा हद से ज्यादा गरीबी में हो जाना, हद से ज्यादा बुरी सिचुएशन को फेस करना, वही कहा जाता है एब्जेक्ट। तो अब बेटा सिनोनिम की बात करें तो आप कह सकते हो रैच है, मिजरेबल है, होपलेस है, डिसमल है। वही एंटोनिम की बात करें तो जॉली, जनरस, जोकन, आइडियल, ये सब इसके एंटोनिम हो गए, यानी कि अपोजिट वर्ड्स हो गए। ठीक है बेटा, अच्छा सेंटेंस जैसे both of them faced abject poverty, यानी उन दोनों ने एब्जेक्ट पॉवर्टी फेस की, मतलब उनकी लाइफ में बहुत बुरी पॉवर्टी, मतलब बहुत ज्यादा उन्होंने जो है लाइफ में गरीबी देखी है। This scheme was an abject failure, ये स्कीम बहुत खतरनाक वाली फेलियर साबित हुई, यानी कि ये जो है किसी भी तरीके का प्रॉफिट नहीं दे पाई, ठीक है। तो एब्जेक्ट का मतलब हो गया कि किसी भी मामले में बहुत बुरी सिचुएशन फेस करना। आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट वर्ड पे, नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करें। अगला वर्ड आप, आपके सामने आता है A B A S E, abase. ये अबेस का मतलब क्या होता है बेटा, उसको जरा हम समझते हैं। अबेस का मतलब यहां पे होता है कि किसी को बहुत ज्यादा ह्यूमिलिटेट कर देना, यानी कि किसी का अना, अनादर करना। अनादर मतलब एक तरीके से कि डिसरिस्पेक्ट आप कर रहे हो किसी को, ठीक है, डिसरिगार्ड देना किसी को। तो वही है behave in a way that that belittle और डिग्रेड समवन, यानी कि किसी पर्सन को डिग्रेड फील करा देना, बहुत ज्यादा अनादर फील करा देना, राइट। जैसे कि आप देख सकते हो कि इस तरीके से आपके कोई फ्रेंड हैं, आपके मित्र हैं, वो आपको इस तरीके से जो है बहुत ज्यादा डिग्रेड फील करा दे किसी भी चीज को लेकर के, तो आप वहां पे बेटा अबेस वर्ड यूज कर सकते हो, ठीक है, ठीक है, अबेस वर्ड यूज कर सकते हो। अच्छा, इसको याद अगर रखना हो तो आप ऐसे याद रख सकते हो कि अबेस, वैसे तो मैं इसके ट्रिक के साथ इसको ज्यादा वैसे नहीं बता रहा क्योंकि प्रॉपर सीक्वेंस में हम एंटोनिम और सिनोनिम भी लेकर के चलेंगे। तो अबेस को आप ऐसे याद कर लो कि अबे जा यार तेरी तो बेइज्जती कर दी, क्या कर दी, बेइज्जती, तो अबे तेरी बेइज्जती कर दी, अबेस, ठीक है, यानी कि अनादर करना। तो सिनोनिम की बात करें तो डिसरिगार्ड यानी कि रिगार्ड ना देना किसी को, डिग्रेड करना, ह्यूमिलिटेट करना, डिबेस करना। वही एंटोनिम की बात करें तो किसी को ऑनर देना, ऑनर मतलब एक तरीके से सम्मान देना, ठीक है, एलिवेट करना, अपलिफ्ट करना या रिगार्ड देना किसी को। जैसे I watched my colleague abasing one another before the board of trustee, यानी कि वो एक दूसरे की इंसल्ट कर रहे हैं, दूसरे की निंदा कर रहे हैं, राइट, किसके सामने, तो ट्रस्टीज के सामने। आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं। अगला वर्ड आपके सामने आता है A B H O R, abhor. इस वर्ड की मीनिंग क्या है, चलिए देख लेते हैं एक बार। तो मेरे प्यारे बच्चे, एबॉर का मतलब हो गया कि एक तरीके से किसी से घृणा करना या किसी चीज को अपने से दूर करना, उसको कहा जाता है बेटा abhor, right. To hate something very much. जैसे कि छोटे बच्चे होते हैं उनको मेडिसिन खाना बिल्कुल पसंद नहीं होता, जैसे आप लोग भी जब छोटे रहे होंगे है ना, इत्तू इत्तू से, तो आपको भी मेडिसिन वगैरह लेना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता होगा, राइट, बहुत इरिटेशन फील हो जाती होगी कि यार मेडिसिन मत खिलाओ मेरे को। तो ये वही चीज होती है बेटा एबॉर, यानी कि किसी को घृणा करना। तो सिनोनिम की बात करें जैसे कि हेट हो गया, डिस्पेस हो गया, लोथ हो गया, डिटेस्ट हो गया, ये इसके सिनोनिम हो सकते हैं। एंटोनिम की बात करें जैसे कि लव यानी कि किसी को पसंद करना, राइट, ऊपर ऊपर से चाहे जैसे, फिर लाइक हो गया, प्रेफर हो गया, डिजायर हो गया, यानी कि किसी की इच्छा, किसी की चाह।
ठीक है, जैसे सेंटेंस की बात करें तो he was a man who abhorred violence and was deeply committed to reconciliation, यानी कि वो रिकंसिलेशन का मतलब कि शांति बहाल कर देना, राइट एवरीबॉडी। तो वो एक ऐसा पर्सन था जो कि वायलेंस के लिए बहुत ज्यादा अबॉर, मतलब वायलेंस से वो घृणा करता था। जैसे कि अपने केजीएफ भैया है ना कि वायलेंस वायलेंस वायलेंस, है ना, I hate it, I avoid. तो वही वाली बात है कि वायलेंस को क्या करे, अवॉइड करे, और वो जो है बहुत ही मतलब एक तरीके से अच्छा इंसान हो। आगे चलते हैं बेटा, अबरेशन। अबरेशन का मतलब क्या हो जाता है, ये फोर्थ नंबर का वर्ड है आपका। इसका मतलब हो जाता है कि a temporary change from the typical और यूजुअल वे ऑफ बिहेविंग, यानी कि किसी के बिहेव में कुछ टेम्पररी चेंज आ जाना, ठीक है, व्यवहार के विशिष्ट या सामान्य तरीके से एक अस्थायी परिवर्तन, यानी कि कुछ समय का परिवर्तन आ जाना, चेंज आ जाना। जैसे कि इंसैनिटी आप कह सकते हो या फिर डिमेंटिया कह सकते हो, हिस्टेरिया कह सकते हो, ये इसके सिनोनिम है, यानी कि इसके मिलते जुलते वर्ड्स हैं। अगर आपके पास कभी एग्जामिनेशन में ऐसा कोई वर्ड आता है तो आप जो है उसको इस तरीके से जो है रिलेट करके लगा सकते हो, वर्ड्स को आप लिख सकते हो। एंटोनिम जैसे सैनिटी हो गया, माइंड हो गया, लुसिडिटी हो गया, ये इसके बिल्कुल अपोजिट शब्द हो जाएंगे, ठीक है। जैसे sentence, in a moment of aberration she she agreed to go with him, यानी कि कुछ टाइम के लिए तो उसने इन, आ, मना किया और उसके बाद वो अग्री हो गई कि चलो चलते हैं, है ना, मथुरा वृंदावन घूमने। तो वही बात है, तो एबरेशन, ठीक है, यानी कि टेम्पररी किसी के उसमें चेंज आ जाना बिहेवियर में या किसी के बातों उसमें बातचीत वगैरह में, उसको कहा जाता है एबरेशन, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट पे आ जाओ। अगला वर्ड आपके सामने आता है बेटा abrasive, A B R A S I V E, abrasive. तो अब अब्रेसिव का मतलब हो जाता है क्या कि र्यूड या फिर unfriendly, rough and likely to scratch, यानी कि इसको दो सेंस में क्लियर पढ़ा गया है। पहला कि कोई ऐसा पर्सन जो बहुत ज्यादा रूड टाइप का हो, यानी कि अनफ्रेंडली टाइप का आपसे बिहेव करे, उसको कहा जाता है अब्रेसिव। या फिर दूसरा ऐसा होता है कि कोई चीज जो कैसा फील हो, जो रफ टाइप की फील हो, यानी कि वो स्क्रैच टाइप की हो, मतलब उसमें स्मूथ, स्मूथ उसके अंदर स्मूथनेस न हो, उसको कहा जाता है बेटा एब्रेसिव, ठीक है। तो यहां पे सिनोनिम की बात करें तो एनोइंग आप कह सकते हो कि कोई पर्सन है आपको इरिटेट करता है तो आप एनोइंग कह सकते हो, राइट, चाहे ऊपर ऊपर से, चाहे फिर बाइटिंग हो गया, कॉस्टिंग हो गया, हार्श हो गया कि किसी का नेचर बड़ा हार्श टाइप का हो। एंटोनिम की बात करें तो काइंड मतलब बहुत अच्छा इंसान, दयालु, जेंटल का मतलब भी वही होता है, अच्छा पर्सन, ठीक है। डिलाइटफुल हो गया, प्लीजिंग हो गया, तो ये सारे जो शब्द हो गए बेटा ये इसके अपोजिट शब्द हो जाएंगे, ठीक है। तो जैसे she has a rather abrasive manner, he can something sorry he can sometimes be abrasive in meeting, यानी कि वो कभी-कभी क्या हो जाता है, अनफ्रेंडली हो जाता है, यानी कि बहुत ज्यादा रूडलेस टाइप का हो जाता है, ठीक है। तो ये वाली बात है। आगे चलते हैं बेटा, जैसे आप देख सकते हो इस तरीके से रूड बिहेवियर होना मीटिंग के दौरान, तो ये आपका अब्रेसिव वर्ड हो गया।
आगे चलते हैं, नेक्स्ट वर्ड आपके सामने आता है abstain, A B S T A I N, abstain. Abstain का मतलब हो जाता है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा यहाँ पे, इसका मतलब अपने को संयम में रखना, एक तरीके से अपने आप को कंट्रोल में रखना, परहेज करना। जैसे होता है कि जैसे मान लेते हैं कि किसी को डायबिटीज है, ठीक है, तो वो अपने आप को कंट्रोल में रखता है, परहेज करता है, राइट एवरीबॉडी, कि भाई हम मीठा नहीं खाएंगे, हम रसगुल्ले नहीं खाएंगे, हम गुलाब जामुन नहीं खाएंगे, राइट। तो वही आपका हो जाएगा बेटा क्या, तो अब्सटेन करना। तो stop yourself from doing something that you enjoy, यानी कि कोई ऐसी चीज करने से अपने आप को एक तरीके से कंट्रोल करना जिसमें आपको मजा आता है। जैसे किसी बच्चे को खेलने में मजा आता है तो खेलना, तो आप अपने आप को कंट्रोल कर रहे हो कि नहीं मुझे खेलने नहीं जाना है, मेरे को पढ़ाई पे ध्यान देना है, राइट। तो आप क्या कर रहे हो, खुद को अब्सटेन कर रहे हो, राइट एवरीबॉडी। तो सिनोनिम की बात करें जैसे कि रिफ्यूज यानी कि मना कर देना कि भाई हम ये चीज नहीं करेंगे, कंट्रोल करना खुद के ऊपर, रिजेक्ट कर देना, टेम्पराइज कर देना, ये इसके सिनोनिम हो गए। एंटोनिम की बात करें तो चूज है, डिसाइड है या फिर आपका रिजॉल्व है, तो ये इसके अपोजिट शब्द हो जाएंगे, एंटोनिम हो जाएंगे। जैसे he took a vow to abstain from alcohol, उसने जो है अल्कोहल से अपने आप की दूरी बना ली कि भाई अब हम बिल्कुल भी नहीं पिएंगे, अल्कोहल से दूरी बन गई, राइट। तो आप लोग भी बिल्कुल मत पिया करो, राइट नेहा, संदीप आप भी। आगे चलते हैं, तो जैसे आप देख सकते हो कि ये जो है आप लोग हो तो इस तरीके से पिज्जा वगैरह से आप दूरी बना रहे हो कि नहीं हमें जो है नहीं खाना पीना है। आगे चलते हैं, abstract, A B S T R A C T, abstract. Abstract बेटा आपने सुना होगा नाउन के अंदर भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है, तो ये वही वाला एब्स्ट्रैक्ट है बेटा वर्ड कि existing only is an as an idea not as a physical thing, यानी कि कोई ऐसी चीज जो अमूर्त हो, मतलब एक तरीके से that you that you can only touch और फील, यानी कि भाव से रिलेटेड बातें हैं, ठीक है, that you can only feel और थिंक। जैसे सिनोनिम की बात करें तो थ्योरी, थ्योरेटिक कहते हैं जिसको हम कंसेप्चुअल कहते हैं, मेंटल यानी मेंटली कोई वर्क कर रहे हैं। एंटोनिम की बात करें तो कंक्रीट, फिजिकल, विजिबल, इसका हम वैसे सिनोनिम इनविजिबल भी कह सकते थे। जैसे it is hard to imagine an abstract idea like eternity, यानी कि ऐसे आइडियाज को इमेजिन करना भी अपने आप में काफी मुश्किल है, ठीक है, एटर्निटी। आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट पे आ जाओ, abundant, A B U D A N T, word को याद रख लेना स्पेलिंग के साथ। एब्यूडेंट का मतलब हो जाता है बेटा क्या कि एकदम बहुत ज्यादा मात्रा में। एक शब्द आपने इंग्लिश में सुना होगा बेटा एम्पल, राइट, याद है बेटा ample, A M P L E, ample. तो एम्पल का मतलब भी यही होता है बेटा बहुत ज्यादा मात्रा में, ठीक है बेटा। तो यहां पे एब्यूडेंट भी वही शब्द है। तो जैसे existing is very large quantity more than enough, यानी कि जितनी की जरूरत है आपके पास उससे भी ज्यादा है, एम्पल मात्रा में है, तो उसको कहा जाता है एब्यूडेंट, ठीक है। तो यहां पे जैसे सिनोनिम की बात करें तो प्लेंटी हो सकता है, एम्पल, देखो मैंने पीछे वर्ड कहा भी था, ये वर्ड को मेरे प्यारे बच्चों इंपॉर्टेंट लगा लेना, ये लीजिए मैं इसको थोड़ा हाईलाइट कर देता हूं, ये एम्पल वाले वर्ड को इंपॉर्टेंट कर लेना, ये एग्जामिनेशन में पूछा जाता है कई बार। तो एम्पल हो <coughs> जेनरस हो गया, ठीक है, उसके बाद आपका बेटा एंटोनिम की बात करें तो मिनिमल, स्पेयर या फिर आपका स्केरसिटी, ये इसका एंटोनिम हो जाएगा। जैसे there was an abundant supply of fresh fruit, ठीक है, यानी कि फ्रेश फ्रूट की बहुत ज्यादा बड़ी मात्रा में सप्लाई थी उस समय। I need an abundant supply of coffee in the morning, यानी कि मुझे मॉर्निंग में कॉफी चाहिए होता है पीने के लिए, राइट। मतलब ये सेंटेंस है, मेरा ये नहीं मानना है, मेरे को कॉफी की जरूरत नहीं होती। आगे चलते हैं बेटा, एसेंचुएट। तो एसेंचुएट यहाँ पे एक शब्द आ गया बेटा, ये थोड़ा बड़ा वर्ड है, इसको मेंशन कर लीजिएगा अच्छे से। इसका मतलब होता है किसी चीज पे थोड़ा जोर डालना, किसी को इंपॉर्टेंस देना, उसको कहा जाता है एसेंचुएट, ठीक है। जैसे टू एम्फेसाइज समथिंग्स और मेक समथिंग इजियर और टू नोटिस, यानी कि किसी चीज को क्या करना, एम्फेसाइज करना या तो, या फिर उस चीज को बेटा क्या करना कि इजियर कर देना ताकि लोग उसको आराम से नोटिस कर पाए, देख सके। तो महत्व डालना या सुस्पष्ट बनाना, किसी चीज को इंपॉर्टेंस देना, जो कि मैंने जस्ट अभी आपको कहा भी है। तो सिनोनिम जैसे अंडरस्कोर कर देना, किसी को अंडरलाइन कर देना, हाईलाइट कर देना, राइट, तो ये इसके सिनोनिम हो जाएंगे। एंटोनिम की बात करें तो अंडरस्टेट, बेलिटिल, मिनिमाइज, मतलब जो कम वैल्यूएबल हो उसके लिए ये एंटोनिम वर्ड्स हैं। अच्छा, सेंटेंस जैसे आपके सामने ये रहा, he likes to wear clothes that accentuate his muscular build, यानी कि वो ऐसे क्लोथ्स पहनता है जिससे कि उसका मस्कुलर बिल्ड दिखे। या दूसरा, we felt that the article accentuate the positive aspect of the program, यानी कि इस प्रोग्राम का एक पॉजिटिव एस्पेक्ट दिखाता है ये आर्टिकल, यानी कि जो हमने मेंशन किया है, जो लिखा है, वो इसका पॉजिटिव पॉजिटिव साइड दिखाता है, यानी कि इसको अच्छे तरीके से शोकेस करवाता है। आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट वर्ड आपके सामने आता है एक्सक्लेमेट। अब एक्सक्लेमेट क्या होता है बेटा कि कोई एक्सरसाइज वगैरह या कोई ऐसी चीज जो उसके अनुकूल आपको बना दे, उसको ही कहा जाता है, उसको ही कहा जाता है बेटा एक्सक्लेमेट, ठीक है। ये ये यूज कहां किया जाता है मैं आपको बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा बेटा। ये यूज किया जाता है जो रियल लाइफ में, जैसे हमारे जो फौजी होते हैं, जो हमारे जवान होते हैं, ये जैसे सियाचिन बॉर्डर या कहीं पे भी जब वो जाते हैं बर्फ बर्फीली जगह पे, जब वो पहाड़ियों पे अपना उनकी जब ज्वाइनिंग होती है, ड्यूटी वहां लगती है, तो उनको जो है वहां के वातावरण के अनुकूल कुछ एक्सरसाइज वगैरह करवाई जाती है कि कैसे वहां पे अपने आप को ढाल सके, उस एनवायरमेंट के हिसाब से, उस जलवायु के, उस क्लाइमेट के हिसाब से कैसे ढाले। तो उसी के लिए शब्द यूज किया जाता है एक्सक्लेमेट, ठीक है, एक्सक्लेमाइजेशन बोला जाता है वहां पे शब्द। तो एक्सक्लेमेट यानी कि उसके अनुकूल खुद को ढाल लेना, राइट। जैसे कोई पर्सन कहीं नई जगह पे रहने जाता है तो कुछ दिन दिक्कतें आती है, पानी सूट नहीं करता वहां का, खाना सूट नहीं करता, तो कुछ दिन दिक्कतें रहती है उसकी बॉडी में, उसके बाद नॉर्मल हो जाता है। तो वो अपने आप को क्या कर चुका है, एक्सक्लिमिनेट, ठीक है। वर्ड याद रहेगा बेटा। जैसे आप में से कोई बच्चा है जो मान मान करके चलिए आप में से कोई है जो उत्तर प्रदेश में कहीं रहता है किसी गांव में, ठीक है, और उसके बाद वो दिल्ली शिफ्ट होता है या नोएडा शिफ्ट होता है, तो स्टार्टिंग में क्या होता है बेटा कि शुरू शुरू में उसको थोड़ी दिक्कतें आएगी कि पानी सूट नहीं किया तो कभी कुछ सूट नहीं किया, तो दिक्कतें आती है थोड़ा बॉडी उसको मेंटेन करने में। धीरे धीरे क्या होता है, बॉडी उसके हिसाब से ढल जाती है, है कि नहीं बेटा? देख लिया मैंने, बिल्कुल देख लिया बेटा।
चलिए धन्यवाद बेटा ईशा, बहुत बहुत धन्यवाद बेटा। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो जलवायु के अकॉर्डिंग खुद को एडजस्ट कर लेना, तो देखो यहाँ पे लिखा भी है एडजस्ट करना, अडेप्ट कर लेना किसी को, प्रिपेयर करना। जैसे कि ये मछली है, अभी अपने आप को इस तालाब में से निकल करके इस एक्वेरियम के हिसाब से एडजस्ट कर लेती है। तालाब में मछली पूरी आजाद होती है, कहीं पे भी घूमे, लेकिन एक्वेरियम में क्या होता है कि थोड़ा सा छोटे जगह पे ही उसको रहना पड़ता है, तो वो अपने आप को एडजस्ट करती है। एंटोनिम रेजिस्ट हो गया, मिस एडजस्ट हो गया। जैसे this programme में help new student acclimated to college life, यानी कि कॉलेज लाइफ में कैसे उनको एडजस्ट करना है ये सिखाएगा प्रोग्राम। आगे तो ये आपके बेटा दस वोकेबलरी थे आपके जो आ, मैंने आपको करवा दिए। आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके एक बार जरूर बताइए, और इस तरीके का जो मैंने आपके लिए इनिशिएट किया है वो इनिशिएटिव आपको कैसा लगा। मैंने ए टू जेड का प्रोसेस मैंने सोचा है कि आप लोगों के अच्छे नोट्स बन सकें, अच्छे तरीके से आप पढ़ सकें, और साथ ही साथ में बेटा एंटोनिम और सिनोनिम भी मैं साथ में लेकर के आऊं, ठीक है बेटा। तो इस तरीके से मैं आपको पढ़ाना चाहता हूं ताकि आप जो है बेटा सिलेक्शन, मतलब इंग्लिश के वजह से आपका कभी भी सिलेक्शन ना रुके, ठीक है। कोई भी आप एग्जाम दो, चाहे बैंकिंग का दो चाहे एसएससी का दो, ऑल दो बेटा अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो आपका सिलेक्शन तो बिल्कुल तय होगा अगर आपने हमारे साथ दिल से लग करके मेहनत करी है तो, ठीक है बेटा। तो अगर आप लोगों ने वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किया है तो शेयर जरूर कर दीजिएगा। पीडीएफ आपको क्लास के खत्म होने के थोड़ी देर बाद मिल जाती है, टेलीग्राम ग्रुप में भी मिलता है और साथ ही साथ में बेटा एप्लीकेशन पे भी मिलता है। तो वहां से बेटा आप लोगों को ये सारी चीजें अवेलेबल होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इन सेशंस को भी एक बार देख सकते हैं, यहां पे भी आपको बहुत कुछ जानने सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये इन वीडियोस को भी अगर आप गो थ्रू करोगे तो बेटा आपकी नॉलेज में और ज्यादा इजाफा होगा। जैसे आईबीपीएस के ऊपर हमने पूरी वीडियो बनाई है, आईबीपीएस क्या है, कब इसकी वैकेंसी आएगी, सारी चीजें, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों इन सभी वीडियोस को गो थ्रू कीजिएगा, बहुत सारी चीजें सीखने को आपको मिलती है। मिलते हैं बेटा फिर अगली क्लास में, तब तक के लिए सभी को bye, take care, keep learning, keep growing. जय हिंद, जय भारत, लव यू ऑल बेटा।